अभी तक आपने रोबोट को किसी कंपनी में काम करते देखा होगा, लेकिन जापान के एक 400 साल पुराने मंदिर में रोबोट बुद्धिस्ट टीचर बन गए हैं। इस बुद्धिस्ट टीचर के साथ वहाँ के लोग बौद्ध धर्म में दिलचस्पी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। एंड्रॉयड कैनन आधारित ये रोबोट बुद्धिस्ट टीचर के रूप में क्योटो में कोडाईजी बुद्ध विहार में उपदेश भी देता है। इस रोबोट के साथ रहने वाले लोगों का कहना है कि ये रोबोट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ मिलकर कमाल कर सकता है। बुद्ध विहार के एक भंते टेंशो गोटो ने कहा कि ये रोबोट कभी मरेगा नहीं और ये समय के साथ खुद को अपडेट करेगा। यही एक रोबोट की खूबसूरती है। यह आजीवन ज्ञान को स्टोर कर सकता है। उन्होंने कहा कि इस बौद्ध धर्म में एक बदलाव भी माना जाएगा। यह रोबोट हाथ, चेहरा और कंधा हिला सकता है। इसके त्वचा को इंसानों की तरह दिखाने के लिए इसे सिलिकॉन लेयर से ढका गया है। यह रोबोट हाथ जोड़कर प्रार्थना भी करता है। इस रोबोट के बाईं आँख में एक छोटा सा कैमरा भी लगा है। इसकी बॉडी एल्यूमिनियम की है। इस बुद्धिस्ट टीचर के रूप में कार्यरत रोबोट को ओसाका विश्वविद्यालय के प्रसिद्ध रोबोटिक्स प्रोफेसर हिरोशी इशिगुरो ने एक परियोजना के तहत तैयार किया है। इसे तैयार करने के लिए लगभग सात करोड़ ग्यारह लाख बारह हजार पाँच सौ रुपये का खर्च आया है।